हे गाइस, मेरा नाम है पंकज एंड आज का जो वीडियो है वो थोड़ा इन्फॉर्मेटिव होने वाला है। देखिए इस तरह से गाड़ी के अंदर cycle को लिटा के लेके जाना ना बड़ा कूल लगता है कि यार कहीं भी गाड़ी पार्क कर दी, cycle निकाली देन चल दी है। Trust me it's a bad idea. ये बेवकूफ़ी मैंने दो तीन बार की है एंड देन आई रियलाइज्ड कि मुझे ये अब आगे नहीं करनी है एंड देन आपको भी मैं रिकमेंड करूँगा कि आप ऐसा ना करें। देखिए Bicycle के अंदर ना बहुत सारे ऐसे शार्प ऑब्जेक्ट्स होते हैं जिससे अगर आपने प्रॉपर लेयरिंग नहीं की है सीट के ऊपर, कोई कुछ बिछाया नहीं है या कुशनिंग नहीं की है, तो होगा क्या, इनफैक्ट अगर की भी है और कहीं से थोड़ा सा अगर वो खुला रह गया तो उन शार्प ऑब्जेक्ट से कहाँ पे कैसे कट लग जाएगा और आपके लेदर की जो सीट्स हैं वो फटनी शुरू हो जाएंगी, आपको पता भी नहीं लगेगा। प्लस इतने सारे मेटल के पार्ट्स होते हैं, मेरी गाड़ी में ऑलरेडी एक दो जगह स्क्रैचेस लग चुके हैं, मतलब अपने इंटीरियर के साथ खिलवाड़ करने जैसी चीज़ हो गई क्योंकि स्क्रैचेस लगेंगे। आज सुबह निकालते समय मेरे से हैंडल शीशे में लग गया थोड़ा सा, थैंकफुली कुछ हुआ नहीं, बट ये सारी पॉसिबिलिटीज़ हैं। अब उन सबसे ऊपर जो सबसे बड़ा रीज़न मुझे लगता है कि इस तरह से नहीं करना चाहिए वो ये है कि पूरी cycle की अलाइनमेंट ख़राब हो गई मेरी। रीज़न बीइंग कि इस तरह से जब मैंने इसको लिटाया तो थोड़े जो ब्रेक के प्लेट्स थे वो टायर में जाके सट गए, तो मुझे आवाज़ आनी शुरू हो गई, हेडलाइट पूरी ऐसे टेढ़ी हो गई, इसके जो मडगार्ड्स हैं वो ऐसे पूरे टेढ़े हो गए। तो मतलब इतना सारा तामझाम क्यों करना यार, बेटर कि एक फोल्डेबल cycle ले लो, पीछे डिग्गी में रखो और चल दो। इस तरह की cycle अगर आप ले आपने ऑलरेडी परचेज की हुई है तो मैं रिकमेंड करूंगा कि कोई कैरियर ले लें, रूफ कैरियर आते हैं, पीछे टांगने वाले कैरियर आते हैं, I think those are the best options. मैं भी वही करने वाला हूँ, बट अभी के लिए फ़िलहाल मेरे पास कोई ऑप्शन नहीं था, तो जैसे मैं सुबह लेके गया था वैसे इसको वापस लेके आ रहा हूँ। But I think I will plan a foldable cycle अगर मैं कहीं कम्यूट कर रहा हूँ। अगर लोकल में है तो, तो फिर मतलब इसको कहीं आपको लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी, बट अगर कहीं दूर जा रहे हो तो फोल्डेबल cycle ही प्रेफर करें। आई थिंक uh, वो बेस्ट ऑप्शन होगा। सो, ये एक सीख थी जो मुझे मिली और मैं आपको एज अ रिकमेंडेशन uh, देना चाहता हूँ कि यार it's a bad idea, please don't do it. आज का जो मीटअप था ई मोटराइड की तरफ से था दिल्ली में, और मैसूर कैफ़े एक जगह है वहाँ पर। I think it was a nice experience meeting different people, कुछ नए दोस्त बने, uh, नई Bicycle, वहाँ पे बी एम डब्ल्यू की Bicycle आई हुई थी एक, and then there were lot of expensive bicycles. तो uh, अच्छा एक्सपीरियंस था, बट आई वुड से कि इस तरह से मुझे नहीं लेके जाना चाहिए था। Probably I think next time कि कैसे इसको करना है। I think that is all for this video. Thank you so much for watching, और uh, जल्दी ही आता हूँ एक नए व्लॉग के साथ for this bicycle. Last week मैंने इसकी टेस्टिंग करी थी कि कितना चलती है एक चार्ज पर, शायद आई थिंक नेक्स्ट टाइम मैं करने वाला हूँ कि पेडल असिस्ट पर कितना माइलेज देगी। But yeah that's it for now. Thank you so much guys, take care of yourself and love you.